हेलो किड्स, आज हम सीखेंगे मात्राएं। चलो खेल खेल में मात्राएं सीखें। तो देखिए ये हमारे शब्द हैं जिनसे हम क्या सीखेंगे, मात्राएं। तो ये अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, आहा। तो देखिए हमारा जो छोटा अ होता है ये होता है हमारा अमात्रिक, मीन्स इस पर कोई भी मात्रा नहीं होती, ठीक है। जैसे चल, घर, अब, तब, इस तरह के शब्द। ये है हमारा बड़ा आ, इसकी मात्रा है हमारे ये, देखिए मैंने आपको सिखाया था, ये है हमारे बड़े अ की मात्रा, ठीक है। इसके बाद आती है हमारी छोटी ई, तो छोटी ई की मात्रा है हमारी ये। फिर हमारी आती है बड़ी ई, तो बड़ी ई की मात्रा हमारी होती है ये, ठीक है। देखिए इधर की तरफ लगी है, ठीक है। अब हमारा आता है छोटा ऊ, छोटे ऊ की मात्रा है हमारी ये, देखिए इस तरह के, ठीक है। अब छोटे ऊ के बाद आता है हमारा बड़ा ऊ, तो बड़े ऊ की मात्रा होती है इस तरह की, की हम ऐसे लगाते हैं, यह है बड़े ऊ की मात्रा। फिर आता है हमारा ए, ठीक है। तो ए और ऐ, तो हमारे ए की मात्रा होती है, हमारे ए की मात्रा होती है, एक मात्रा लगाएंगे हम ए में ऐसे, देखिए, ठीक है। अब हमारा आता है ए, बड़ा ए भी कहते हैं जिसे, ये इसमें दो मात्राएं लगती है, ठीक। फिर आता है ओ, औ, ठीक है। अभी देखिए एक मात्रा है ओ, औ, यहाँ पे हमारी दो मात्राएं, ठीक। अब आता है अंग, अंग के ऊपर हम बिंदी लगाते हैं इस तरह से। फिर आता है आहा, मतलब शब्द के पीछे हम दो बिंदी लगाएंगे, ठीक। तो ये हमारी हो गई सारी मात्राएं। तो अब हम पहले पढ़ेंगे आ की मात्रा। तो इसे हम कैसे पढ़ते हैं, जैसे ज ल, अगर हम जल देखेंगे तो ये हमारा अमात्रिक शब्द। अब हम इसमें लगा देंगे आ की मात्रा, तो ये हमारा बन जाएगा जाल। गाय, गाजर, टमाटर, गधा, गमला, अखबार, जाल, गाल, लाल। तो ये हमारी थी बड़े आ की मात्रा, ठीक। अब देखते हैं हमारे छोटी ई की मात्रा। तो ये देखिए ये था द में लगी तो दि न, तो ये हो गया दिन। सिर, तिलक, किरण, लिख, हिरन, टिकट, ठीक है, गिन, दिन, पिन, बिन, मिल। जब आप ये शब्द पढ़ें तो आप मात्रा को छोटे में बोलें, जैसे दिन बोलें, ठीक है। और अगर हम बड़ी लगा रहे हैं तो बोले दीन। तो आप जब बोलेंगे तो आपको अपने आप पता पड़ जाएगा इसमें कौन सी मात्रा लगी है, आप इजीली लिख पाएंगे। अब आती है हमारी बड़ी ई की मात्रा, तो अब ये लगी प र, तो प र में लगी है तो प री, ए ड़ी न दी, मछली, तीर, बकरी, दीपक, तीन, कील, खीर। तो ये थी हमारी बड़ी ई की मात्रा। अब हम आते हैं ऊपर।
अब देखिए हमारा छोटा ऊ और ये हमारा बड़ा ऊ। तो अब छोटे ऊ की मात्रा लगेगी तो पु, ल, सु, न, धु, न, कुसुम, गुड़, धनुष, बुलबुल, सुख, कुल, बुन। अब ये है हमारे बड़े ऊ की मात्रा। तो अब हम बोलेंगे बूट, दूध, सूरज, कबूतर, खजूर, टापू, तरबूज, झूल, झूम, शहतूत। ठीक है? अब हमारा आता है ए, आई। हम इसको छोटी है और बड़ी ए भी कहते हैं, ठीक है? अब देखिए र में लगी तो रेत रेत, चने, बेलन, सेब, पेड़, मेढक, केश, शेर, बेर। अब आती है बड़े की मात्रा तो सैर, बैल, तैर, बैग, पैर, पैदल, कैरम। तो ये होती है हमारी छोटे ऊ छो, बड़े ऊ की मात्रा, छोटे ए और हमारे बड़े की मात्रा है। अब हमारा आता है ओ आओ, ठीक है। अब ओ की मात्रा लगेगी तो देखिए इनमें क्या डिफरेंस है। देखिए एक पहले हमने डंडा बनाया फिर उस पर मात्रा लगाई, ठीक है। तो मोर, योग, ढोलक, अखरोट, मोर, कोयल, खरगोश, ओस, ओम। अब ये हमारे बड़े ओ की मात्रा तो मौन, मौज, नौ, दौलत, दौड़, नौकर, गौरव, चौखट, कौन, औरत, ठीक। अब हमारा आता है अंग। अंग की देखिए ऊपर बिंदी लगती है तो इसको हम कैसे पढ़ते हैं? पतंग, संत, अंगूर, अंक, जंगल, बंदर, क, गन। अब ये क्या है? न का साउंड करता है, ठीक। फिर आता है आहा, इसका हमें प्रातः नमः। अब इसके भी अलावा एक मात्रा और होती है हमारी, इसे कहते हैं चतुर्बिंदु। ये ऊपर लगती है, जैसे कि माँ, आँख, बूंद, गांव, पाँव, सांप और चांद। तो ये थी हमारी सारी मात्राएं। होप सो आपको समझ आया होगा। इसे पढ़िएगा, प्रैक्टिस करिएगा। Bye bye, take care, have a nice day.